तो संसत्त की कारिवाही शुरू होने से पहले मीडिया को पीएम संबोधित कर रहे हैं सुनते हैं जन हित के लिए राष्ट हित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आजहदी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है यह खबरें यह अपने आप में भारत के उजवल भविश्य के लिए शुप संकेत हैं कल हमने देखा है पिछले दिनों संविधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है कि इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे कि देश भी चाहेगा कि देश का हर सामान्य नागरिक चाहेगा कि भारत का संसद का यह सत्र और आगे वाने आज वाले वी सत्र आज़ादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आज़ादी के अमरुत महुत्सव का जो स्पिरिट है कि उस्पिरिट के अनुकूल कि संसद भी कि देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगति के लिए नए उपाएं खोजें और इसके लिए यह सत्रह बहुत ही कि विचारों की सम्रुद्धि वाला दूरग्रामी प्रभाव प्यदा करने वाले सकारात पर निर्णयों वाला बने मैं आशा करता हूं कि भविश्य में संसद को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तरायू पर तोला जाए नकी किसने कितना जोर लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसद कितने घंटे काम हुआ कितना सकालत वक काम हुआ हम चाहते हैं सरकार हर विशे पर चर्चा करने के लिए त्यार है खुली चर्चा करने के लिए त्यार है और आज हादी के अम्रुत महुत्साओं में हम यह भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो संसाद में शांती भी हो हम चाहते हैं संसद में सरकार के खिलाप सरकार की नीतियों के खिलाप जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वह आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की हुआ पीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विटर्ट परिस्तिती में भी देश ने सौ करोर से अधीक दोजीच कोरोना वेक्सिन और अब हम देड़ सो करोर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहें कि नए वेरियिंट की खबरें भी हमें और शतर्क करती है और सज हंब अब हम सबसे खेश के सबीशने के फसी बंटर्लत करता है आप सब रहने के ना करता हमने क्लिए प्रत्त ना करता है क्योंकि आप सकता उत्तम स्वास्त देश वास्व का उत्तम स्वास्त ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्रात्विक्ता है देश के 80 करोर से अधिक नागरी को अधि इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलिफ नहों इसलिए प्रधान मंत्री गरीद पिल्याण योजना से अनाच मुट्व मेदनी की योजना चल रही है अब इसे मार्च 2022 तक समय आगे कर दिया गया है करिब 2,60,000 करोड रुपी है की लागत से 80 करोड से अधिक देश वासियों को गरीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है मैं आशा करता हूँ कि इस सत्र में देश वीत के निर्णे हम तेजी से करें मिल जुल करके करें सामाने मानुई कि आशा अपेक्षा को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद तो देखिए संसत का श्रीत कालिन सत्र शुरू होने जौरा है और सरकार हर विशे पर खुले मन से चर्चा करने को तयार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तयार है और सदन में शान्ती भी हो, समवाद भी हो ये उम्मीद मैं करता हूँ सभी सहयोग्य से विपक्ष अपनी आवाज संसती गर्मा का खयाल रखकर उठाए संसत के सभी साथी कोरोना के नए वेरियंट को लेकर सतर्क रहें वो अपना खयाल रखें इस बात के भी अपील पीम ने की है और संसत में सवाल भी हो और शान्ती भी हो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने शित कालें सत्र से पहले ये अपील विपक्ष पार्ठियों से भी की अपने सहयोग्यों से भी की है और उन्होंने कहा कि सरकार हर विशय पर चरचा करने के लिए तैयार है सवाल भी होने चाहिए और शांती भी होनी चाहिए, स्पिकर की गरिमा का खयाल होना चाहिए, ताकि जो भी यहाँ पर आचरण आप कर रहे हैं संसद में, वो आगे आने वाली पीड़ियों के लिए प्रिणा दायक रहें, वो इससे अच्छा सीखें, इस तरीकी का आचरण, इस तरीकी का मैसेज संस से जाना चाहिए, संसद में सवाल भी हो और शांती भी हो, पुरुधार मंत्री ने इस पर फोकस किया, और इसके साथ साथ, उन्होंने कहा कि सरकार हर विशे पर खुले मन से चर्चा के लिए तयार है, हर सवाल का जवाब देने के लिए तयार है, लेकिन शांती होनी और न्यूब वेरियंट को लेकर को पीम ने सबको सतर्क रहने के लिए कहा उन्हेंने कहा कि जो सदन में साथ ही है वो भी सतर्क रहें आम जनता भी इसका खयाल रखे और वैक्सिन का भी जिक्र उन्होंने किया उन्होंने बताया कि डेड़ करोर के आसपास सब हम पहुचने वाले हैं जल और इस बीच में अगर न्यू वैरियंट की खबरे जब सामने आने लगी है तो बहुत जरूरी है कि हर कोई सतर्क रहे और आज से संसत का श्रीत काली तो पहुचने वाले है